हेलो गाइस तो कैसे हो आप लोग? मैं विकास आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने vikku classes में। तो गाइस कैसे हो आप लोग? तो गाइस हमारा चल रहा था सिंपल इंटरेस्ट, बढ़िया तरीके से एक नंबर के टाइप चल रही थी सिंपल इंटरेस्ट की, ठीक है गाइस, जिसमें मैंने आपको पी और अमाउंट और एसआई निकालना आपको सिखा दिया था बढ़िया तरीके से। अब मैं उसके एक दो क्वेश्चन करता हूँ ताकि आपकी रिवीजन हो जाए, ठीक है। चलिए एक दो क्वेश्चन कर लेते हैं उससे जो मैंने आपको कल बताया था। तो पहला क्वेश्चन देखिए आपकी स्क्रीन पर आ गया होगा, एक तरीके से प्रीवियस ईयर का पूछा गया ये वाला क्वेश्चन, एग्जाम्पल के तौर पर लेके चलना, हमने किरण बुक का नहीं उठाया, किरण बुक का भी करेंगे टाइप टू से। तो देखिए गाइस ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, आपकी स्क्रीन पर आ गया होगा। बोल रहा है एक राशि ने चार साल के लिए छह, छह पॉइंट टू फाइव परसेंट की दर दे रखी है हमको, और उसकी वो कितनी हो जाती है, बत्तीस सौ रुपए का एक साधारण ब्याज हो जाता है। तो पूछा है वो राशि कितनी होगी। तो गाइस हमको गिवन क्या क्या है, देखो हमको टाइम गिवन है कितना, फोर इयर्स, और उसके बाद हमको क्या गिवन है, हमको रेट गिवन है six point two five percent, और हमको क्या गिवन है, हम्म, और हमको गिवन है इसका, अ, ब्याज गिवन है ऐसा ही बत्तीस सौ। तो हमसे पूछा है कि साधारण ब्याज क्या होगा, वो सॉरी राशि क्या होगी। तो गाइस बस हमको इतना बताना है। तो हम सिंपल हम कर सकते हैं, हमको ये रेट चाहिए था, मेन रेट हमारा कितना है six point two five. Guys इसको हटा के मैं हंड्रेड कर लूं तो एक बटे चार, तो मैं इसको ये लिख सकता हूं छह से एक बटे चार बोल रहा होगा ये, इसका मतलब, ठीक है। इसको फ्रैक्शन में इस तरीके से लिख लिया, इसको फ्रैक्शन वैल्यू बनाओ कितनी हो गई, सिक्स ट्वेंटी फोर और एक twenty five, twenty five upon four और दो जीरो परसेंटेज की, काट लो इसको, कितना आ गया ये आपका आ गया वन अपॉन सिक्सटीन आ जाएगा काटते ही। अब हमारी वैल्यू हो गई, ऊपर वाली हमारी क्या होती थी एस आई, नीचे वाली प्रिंसिपल, इन दोनों को जोड़ दो तो अमाउंट। ये चीज हम कर चुके थे फर्स्ट वीडियो में, आपको पूरा अच्छी तरह से समझा चुका था। अब देखो इसमें क्या बोला, चार साल होगा, चार साल होगा पूछा, चार से मल्टीप्लाई करो फोर अपॉन सिक्सटीन, बस हमारा यहाँ तक आ गया चार साल का ब्याज। पर चार साल का हमको ब्याज दिया कितना गया गाइस, बत्तीस सौ रुपए। तो एक का कितना हो गया आठ सौ, एक का कितना हो गया आठ सौ। बस अब आपको कुछ नहीं करना। अब आपको प्रिंसिपल पूछा था, प्रिंसिपल हमारा सोलह है, तो हमारा कितना आ गया sixteen into eight hundred, multiply कर लो आपका आ जाएगा बड़े आराम से, कितना आ जाएगा आपका, ये आपका आ जाएगा बारह, बारह आठ सौ। मल्टीप्लाई करके देख लेना आपका बारह आठ सौ आ जाएगा ये वाले क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, बढ़िया तरीके से क्या एक नंबर तरीके से किया है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन लेते हैं ऐसा एग्जाम्पल। तो चलिएगा इधर चलते हैं एक और एग्जाम्पल लेते हैं बढ़िया सा। ये रहा आपकी स्क्रीन पे आ गया होगा, ये प्रीवियस ईयर में पूछा गया है, दो हज़ार सत्रह में ही पूछा गया था ये वाला क्वेश्चन, ठीक है। चलिए देखिए किस तरीके का क्वेश्चन है, हमको क्या क्या गिवन, हमको बोला पैंतीस सौ रुपए की राशि पैंतीस सौ रुपए का तीन तीन सालों के लिए साधारण ब्याज वाली एक योजना को तो मतलब पैंतीस सौ हमारा प्रिंसिपल गिवन है, ठीक है। उसके बाद हमको क्या गिवन है? हमको रेट गिवन है, कितना है? सोलह परसेंट। उसके बाद हमको क्या गिवन है? हमको बस ये बताना है तीन साल के बाद मिश्रधन कितना होगा। मिश्रधन मतलब गाइस हमको अमाउंट बताना है कितना होगा गाइस, बस ये बताना है हमको, ठीक है। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया। चलिए कैसे करेंगे, हमको क्या जरूरत होती थी, अगर हमको कुछ भी पूछ रहा अमाउंट प्रिंसिपल ऐसा ही कुछ भी पूछ रखा हो, सिर्फ हमको इस रेट की जरूरत है। अगर रेट हमको पास है तो हम सब कुछ निकाल सकते हैं। इसको काट लो, कितना हो गया, टू एट द फिफ्टी और टू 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 the four, और ये कितना हो गया पच्चीस, इतना आ गया पच्चीस अपॉन ट्वेंटी फाइव, ठीक है। ये मैं साफ सुथरा लिख रहा हूँ, आप बिल्कुल जल्दबाजी में जल्दी जल्दी कर सकते हो। ऊपर वाला क्या होता है हमारा ऐसा ही, नीचे वाला क्या होता है प्रिंसिपल, ये आपको अच्छी तरह पता चल चुका है। उन्होंने बोला तीन साल का ब्याज, तीन साल का कितना हो जाएगा गाइस, तीन से मल्टीप्लाई करो कितना हो गया बारह अपॉन पच्चीस, खत्म। यहाँ से आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। इन्होंने बोला है हमको क्या गिवन था, प्रिंसिपल हमको गिवन थी, प्रिंसिपल पर हमारी कितनी है पच्चीस, इसके बराबर कितनी है पैंतीस सौ, एक बराबर कितना आ जाएगा आपका आ जाएगा एक सौ चालीस, एक सौ चालीस आ गया। अब इन्होंने बोला कि मिश्र धन क्या होता है। मिश्र धन मैंने आपको क्या बता रखा है, आपको पता होना चाहिए। मिश्र धन मैंने आपको बताया था क्या होता है, प्रिंसिपल प्लस एस I, ये आपको बताया था मैंने मिश्र धन कितना होता है, ठीक है, ये मैंने आपको बताया था। तो हमारा मिश्र धन क्या होता है, प्रिंसिपल प्लस एस I, इन दोनों को प्लस कर लो, कितना हो गया ये पांच दो सात और ये कितना हो गया सैंतीस। अमाउंट निकाल रहे हैं, मल्टीप्लाई किससे कर देंगे 140 से, आपका मिश्र धन आ जाएगा आराम से, बहुत बहुत प्यार से बड़े तरीके से। कितना आ जाएगा आपका five one eight zero is the right answer इस क्वेश्चन का, ठीक है गाइस। बढ़िया तरीके से क्या, एक नंबर तरीके से क्या आपको समझ में आ जाना चाहिए, बढ़िया कुछ भी निकाल सकते हो आप किससे। अब चलो हम चलते हैं अपने किरण के टाइप टू की बढ़िया टाइप से स्टार्ट करते हैं, जिसमें हमको रेट और टाइम निकालना सिखाऊंगा, ठीक है। बस उसके, उसके बाद हमारा कुछ बचा ही नहीं है, बस हमको ये चीजें पता करनी है हमको आराम से, ठीक है। तो चलिए टाइप टू, तो चलिए गाइस हमारे अब चलते हैं हम किरण के टाइप टू में। टाइप टू में क्या बोल रहा है, टाइप फर्स्ट इसलिए नहीं करा रहा क्योंकि आप अगर आप ये सारी टाइप कर लोगे टू से लेकर जितनी भी बची है इसमें टाइप फर्स्ट अपने आप कर लोगे क्योंकि इसमें मिक्स क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। चलिए टाइप टू का पहली एक चीज सीख लीजिए। अब आपको एक एग्जांपल देता हूं, उसके हिसाब से आपको चलेंगे बढ़िया तरीके से। चलिए पहला एग्जांपल देखिए कैसे, अगर मैं बोल दूं आपको कि आपके पास हजार रुपए की राशि है, ठीक है, आ, और, और क्या, और क्या गिवन है भाई, ये तीन साल का है, आ, तीन साल मैंने इसमें ये टाइम दे दिया, आपको दिख रहा है नहीं दिख रहा है, यहाँ हजार रुपए की राशि है, प्रिंसिपल, टाइम गिवन आपको थ्री इयर्स और रेट हमको फाइंड करना है और आपका सिंपल इंटरेस्ट है एक सौ बीस मान लो, ठीक है? इस तरीके से आपको चीज़ गिवन होगी। हमको रेट अगर रेट दे रखा होगा तो हमको टाइम पूछ रखा होगा टाइम दे रखा होगा तो हमको रेट पूछ रखा होगा इस क्वेश्चन में। तो हम कैसे करेंगे देखो, सिंपल करना आपको क्या लिखना है, ऊपर लिखना है एस आई नीचे लिखना है प्रिंसिपल गुना में सौ, और अपोन में अगर टाइम दिया है तो टाइम, अगर रेट दिया है तो रेट। ये चीज़ आप याद कर लो, आप कुछ भी निकाल सकते हो, टाइम और रेट कोई सा भी निकाल सकते हो बढ़िया तरीके से। चलिए इसको पुट करके दिखाता हूँ हमको बढ़िया तरीके से किस तरीके से हम इसको करेंगे इस क्वेश्चन को। देखिए हमारा एस आई कितना है 120, प्रिंसिपल कितना है हजार, और ऊपर लिखते थे हंड्रेड, और टाइम कितना है तीन, ठीक है। अगर रेट, अगर हमसे टाइम पूछा था तो हम रेट डाल देते इसमें, अगर अभी हमसे रेट पूछा है तो हम टाइम का डाल देंगे। अब देखो इसको कैंसिल कर दो बस, थ्री फोर जा एक जीरो और कट गई, तो इसकी रेट कितनी आ गई फोर परसेंट, ठीक है। इसकी रेट कितनी आ गई गाइस फोर परसेंट। तो गाइस हमारे पास अभी इसमें हम चेंज करते हैं गाइस, ठीक है। हम इसमें क्या करते हैं, हम एस आई की जगह हम आपको लिख देते हैं यहाँ पर अमाउंट। अमाउंट सबको पता है अमाउंट क्या होता है, सिंपल इंटरेस्ट क्या होता है हमारा, सिंपल इंटरेस्ट होता है प्रिंसिपल माइनस अमाउंट, ठीक है, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, ये आपका सिंपल इंटरेस्ट होता है, सिंपल सी बात है, ये तो आपको पता होगा। अब देखो अमाउंट हम मैं लिख देता हूँ यहाँ पर वन टू जीरो, एक हजार बीस, एक हजार एक सौ बीस, ठीक है, ये लिख दिया मैंने। अब हमको ये बताना, हमको देखते तीन साल आता है कि नहीं आता। हम सिंपल क्या करते थे, हम इन दोनों का डिफरेंस ले लो, ऐसा ही हमको पता चल गया कितना हो गया एक सौ बीस। नीचे क्या आता है हमारा प्रिंसिपल, ऊपर हंड्रेड, और अपोन में क्या आता है हमारा रेट इस बार गिवन है, तो रेट लिख लो, जीरो जीरो कट गई, एक जीरो से एट, और ये कट गया तीन पे, तो हमारा टाइम कितना आ गया थ्री ईयर्स आ गया गाइस आराम से, मतलब हमारे चीज बिल्कुल बढ़िया तरीके से ये वाला कर लिया हमने। तो बस चलिए अब चलते हैं हम टाइप टू में। ये रहा पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया होगा, ठीक है, सब कुछ आपका निकल चुका है, कुछ नहीं। अब टाइप टू का देखो पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है आपका बड़े तरीके से। पहला क्वेश्चन बोल रहा है गाइस, आपका पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि इसको इसको चेंज कर लेना, इसको अलग बोला गया है, मतलब पंद्रह सौ पचास रुपए की राशि धनराशि पांच परसेंट और आठ परसेंट दरों से साधारण ब्याज पर लगाई जाती है। तीन वर्षों के बाद, तीन वर्षों के बाद ब्याज के रूप में कुल तीन सौ रुपए प्राप्त होता है। तो पांच परसेंट और आठ परसेंट की दरों पर लगाई गई राशि का अनुपात बताना हमको। वाह क्या क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है। अब देखो गाइस इसको कैसे करेंगे, हमको दो वो गिवन है रेट, एक तो पांच परसेंट वाली, एक है हमारे पास कितने वाली, आठ परसेंट वाली, ठीक है। अगर हम इसको मिक्सचर एलिगेशन से करें तो गाइस कैसे होगा, क्योंकि हमको एक और रेट चाहिए तो फिर हमारा सीधा अनुपात निकल जाएगा मिक्सचर एलिगेशन से, कोई और झंझट ही नहीं है, नहीं तो फिर एक्स मान के पी आर टी में घुसाना पड़ेगा, उसमें दिक्कत हो जाएगी। तो हम इसको कैसे निकाल सकते हैं रेट, रेट निकालने के मैंने आपको बता रखा है, अगर आपके पास एस आई गिवन हो, प्रिंसिपल गिवन हो, या टाइम और रेट में से कुछ भी गिवन हो, तो आप टाइम या रेट में तो कुछ भी गिवन हो तो आप आराम से उसका रेट निकाल सकते हो, रेट या टाइम निकाल सकते हो, ठीक है। तो हमको क्या क्या गिवन है, हमको इसमें बता रखा है, इसने बोल रखा है कि तीन सौ रुपए का प्राप्त कुल ब्याज है, तो वाह मजा आ गया, हमको कुल ब्याज मिल गया। कुल ब्याज कितने का मिल गया गाइस, तीन सौ का। मजा ही आ गया ये चीज सुन के। तो तीन सौ का यहाँ दिख नहीं रहा होगा, यहाँ दिख रहा है, तीन सौ का कुल ब्याज आपको मिल गया, ठीक है। कितने में मिला है, one five five zero principal गुना में सौ और अपॉन में क्या लिखते हैं, जो भी आपका वो है, आ, कितने सालों का है, तीन वर्ष का। तो बस इसको कैंसिल करो, ये कितने पे गया, हंड्रेड पे, और देखो और कट रहा है क्या, बिल्कुल कट जाएगा, फाइव से कट जाएगा, फाइव टू जा, फाइव थ्री जा, फाइव वन जा, I think बस इतना ही कट रहा है। तो हमारा कितना आ गया, ये आ गया आपका दो सौ बटे इकतीस, ठीक है। ये ये गाइस ये आपको समझ में आ गया, ये रब, रब कर रहा हूं मैं, ठीक है। हमने सिर्फ यहाँ से रेट निकाला है और कुछ नहीं करा, हमने रेट निकाल दिया यहाँ से, रेट हमारा ये आ गया। अब इसको हमने सोल्व करना, मैंने आपको उसमें बता रखा है, प्रॉफिट एंड लॉस में कुछ नहीं करना, इकतीस को ऊपर से मल्टीप्लाई कर दो इनसे, इकतीस की पांच से, इकतीस को आठ से, देखो क्या फर्क पड़ेगा। इकतीस को अगर आप पांच से करोगे पांच, और ये कितना हो गया पंद्रह, इसको करोगे आठ, ये हो गया चौबीस, और नीचे कितना हो गया दो सौ। अब सिंपल सा दिख रहा है, आप आराम से निकाल सकते हो। अब इसको नहीं, इसको लेके चलना है। इनका डिफरेंस देखो गाइस कितना आ रहा है, इनका डिफरेंस आपको दिख रहा होगा, हाँ इनका डिफरेंस देखो गाइस कितना आ रहा है, इनका डिफरेंस कितना बन गया, इसका बन गया अड़तालीस, इसका कितना बच गया, पांच उसमें दे दिया मैंने, ये हो गया साठ चालीस, और ये कितना बच गया पैंतालीस, ठीक है। अब कुछ नहीं करना, इसी कैंसिल कर लो, किससे कट रहा है, फाइव से कट रहा है, आ, ये कितना था आपका अड़तालीस था, फाइव से नहीं कट रहा गाइस, ये उससे कट जाएगा थ्री से, थ्री वन जा, आ, ये कट गया सिक्स थ्री जा, और ये कितना हो गया थ्री वन जा थ्री थ्री फाइव जा, तो आपका रेशो कितना आ गया उन दोनों का, पांच और आठ का आपके आपका आ गया सोलह अनुपात पंद्रह। बिल्कुल आराम से आपको ऑप्शन डी मैच कर देगा, ठीक है। चलिए अब चलते हैं सेकंड क्वेश्चन पे, क्या बोल रहा है सेकंड क्वेश्चन देखो गाइस, सिंपल क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन बोल रहा है कोई धन, कोई व्यक्ति पांच हजार रुपए की राशि कुल भाग चार परसेंट और शेष पांच परसेंट प्रतिशत वार्षिक दर से साधारण ब्याज पर उधार देता है, कुल ब्याज चार सौ चालीस रुपए है, तो लगाई गई राशि का उनका अनुपात बताना जो पांच हजार रुपए लगाई गई राशि पे। तो देखो गाइस कैसे करेंगे बढ़िया तरीके से, आपको दो इसमें भी रेट गिवन है I think चार परसेंट और पांच परसेंट, ठीक है, चार परसेंट और कितना गिवन है आपको पांच परसेंट गिवन है आपका इसका भी, ठीक है। अब हमको एक और रेट मिल जाए तो मजा आ जाए, पर हमको उसमें क्या क्या चाहिए, ऐसा ही चाहिए, प्रिंसिपल चाहिए और एक भी रेट या वो मिल जाए हमको टाइम, तो हम निकाल दे टाइम हमको दे हुआ दो साल का, तो आराम से निकाल देंगे इसमें। तो चार सौ चालीस टोटल, ठीक है, टोटल साधारण ब्याज दे रखा किस पे, पांच हजार पे, हंड्रेड अपॉन में कितना आ जाएगा दो साल का, जीरो जीरो कट गई, आ, एक जीरो से एक जीरो कट गई, कितना हो गया ट्वेंटी टू, तो कितना आ गया हमारा rate twenty two by five.
आ गया ये। अब हम इसको पाँचों क्या करना हमको ऊपर भेजना है, ये कितना हो जाएगा? ट्वेंटी, इस पाँच से ये मल्टीप्लाई हो ट्वेंटी फाइव और ये कितना हो गया? Twenty two. Mixture alligation बिल्कुल आराम से बन गया, कोई दिक्कत ही नहीं। मिक्सचर एलिगेशन के चैप्टर में अच्छी तरह समझाऊँगा, बाकी इसमें कर लीजिए आप। ठीक है, इनका डिफरेंस कितना आ गया? दो, इसका कितना आ गया? तीन। तो बस आपका अनुपात कितना बच गया? देखिए, तीन अनुपात दो बन गया गाइस, बिल्कुल आराम से ऑप्शन सेकंड मैच कर रहा है, ठीक है। चलिए अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखना गाइस क्या बोल रहा है। बोल रहा है दी गई धनराशि साधारण ब्याज की किस दर से किसी समयविधि के लिए मूलधन तथा मिश्र धन, मूलधन मतलब मतलब कि मूलधन मतलब प्रिंसिपल और वो क्या बोलते हैं मिश्र धन मतलब अमाउंट, ठीक है। बोल रहा है कि चार अनुपात पांच में है, चार अनुपात पांच में है। उसके बाद क्या बोल रहा है, बोल रहा है कि तीन वर्ष के बाद उनकी ब्याज के मूलधन और अनुपात कितना हो जाता है, मूलधन और मिश्र धन का पांच अनुपात सात हो जाता है, ठीक है। ये बोला गाइस बिल्कुल राम से, ये आपका प्रिंसिपल है, ये आपका अमाउंट है। अब मुझे एक चीज बताओ, आप आपके पास हजार रुपए थी, ठीक है, फिर तीन साल के बाद आपकी आपके पास हजार रुपए ही तो रहेगी ना प्रिंसिपल, बेशक से आपका अमाउंट चेंज होता रहेगा, उसे ब्याज लग रहा है, पर आप प्रिंसिपल तो एक ही रहेगी ना, है ना। इसमें देखो, इसमें एक है क्या, चार से पांच हो गई है, एक ही है क्या, नहीं मेरे ख्याल से तो अलग है, तो इनको सेम कर लें कैसे, इस पांच को ऊपर मल्टीप्लाई कर दो, चार से नीचे कर दो, देखो क्या फर्क पड़ता है। मल्टीप्लाई किया मैंने फाइव से, इसको किया फोर से, अब देखो क्या बन गया, ये बन गया आपका ट्वेंटी और ये कितना बन गया ट्वेंटी फाइव, ये कितना बन गया, ये हो गया ट्वेंटी, ये कितना हो गया ट्वेंटी एट। गाइस ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। प्रिंसिपल देखो सेम हो गई, ऐसा वो अमाउंट आपका ये बन गया। अब तीन साल का आपका ब्याज देखो कैसे पता चलेगा, तीन साल का ब्याज कितना मिला हमको, क्या पूछा दर, दर के लिए हमको क्या क्या गिवन होना चाहिए, बस हमको ये मिल जाए ना तो हमको कमाल हो जाए। क्या क्या, अगर ऐसा ही मिल जाए, प्रिंसिपल मिल जाए, प्रिंसिपल मिली गई, ऐसा ही और निकाल लेंगे, और हमको दर पूछा मतलब हमको टाइम और पता चल जाए बस, तो हमको निकाल लेंगे। अब देखो कैसे निकालेंगे, दर निकालने के लिए मैंने आपको बता रखा आराम से बढ़िया तरीके से। इनका ऐसा ही कितना हो गया, पच्चीस से तीन साल बाद अट्ठाईस हो गई, कितना ब्याज लगा होगा, पांच छह सात आठ तीन का ऐसा ही आ गई। नीचे वाला क्या होता था, प्रिंसिपल, प्रिंसिपल कितनी है हमारी, ट्वेंटी चल रही है प्रिंसिपल, ठीक है, गुना में सौ, गुना में सौ, और अपॉन में क्या होता है टाइम, टाइम कितना था हमारे पास तीन साल का, तीन से तीन कट गया जीरो जीरो, और ये कट गया टेन पे, तो हमारी रेट कितनी आ गई फाइव परसेंट, बिना किसी दिक्कत के। ठीक है गाइस, ये आपका कर जाएगा ऑप्शन सी मैच। ठीक है, अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। फोर्थ क्वेश्चन देखो गाइस क्या बोल रहा है, बोल रहा है यदि मूलधन और उस पर एक वर्ष के ब्याज के बाद मिश्र धन का अनुपात दस अनुपात बारह हो तो वार्षिक ब्याज दर क्या होगी। बस दर पूछिए, दर के लिए आपको क्या क्या गिवन होना चाहिए, अब तो आपको समझ आना चाहिए, ऐसा ही चाहिए, प्रिंसिपल चाहिए, दर पूछा मतलब टाइम और पता चले तो हम निकाल देंगे आराम से, चाहे कैसा ही पूछ रखा हूँ। तो क्या क्या दे रखा है हमको, बोल रखा हमको आ, मूलधन और उस पर एक वर्ष के ब्याज के बाद मिश्रधन मतलब हमको प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो गिवन है हमारे पास कितना? दस बारह, ये गिवन है। तो बस हमारा इंटरेस्ट कितना लग रहा है? दो रुपए हमको दे रहा है वो, दो रुपए दे रहा है इंटरेस्ट के, दो, प्रिंसिपल कितने है? दस गुना में सौ, और साल कितने दे रखे हैं? साल दे रखा है इन्होंने हमको आ, एक वर्ष का दे रखा है, ठीक है। तो कट गया ज़ीरो ज़ीरो, तो हमारा रेट कितना आ गया? Twenty percent. ठीक है गाइस, आराम से बिना किसी दिक्कत के फोर्थ क्वेश्चन भी हमने कर चुके हैं। अब चलिए चलते अपने अगले क्वेश्चन पे। फिफ्थ क्वेश्चन, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन देखो गाइस क्या बोल रहे हैं, टेन परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से किसी निश्चय समय के बाद एक निश्चय मूलधन और साधारण ब्याज का अनुपात दस अनुपात तेरह है, ठीक है। निवेश की गई धनराशि कितने वर्षों, वर्ष बताने मतलब हमको टाइम बताना और कुछ नहीं, आपको क्वेश्चन बहुत स्पीड में पढ़ने है गाइस। क्वेश्चन के लिए इतना टाइम नहीं होता कि किस क्वेश्चन आप इतना लगे लगे पड़े रहो, बस आपको पता चलना चाहिए अच्छा ये पूछ सकते हैं सिंपल इंटरेस्ट में, आपको टाइप याद हो जाएगी। आप इतने क्वेश्चन करवा दूँगा ना, आपको टाइप याद हो जाएँगे, अच्छा अच्छा यार ये इससे ज्यादा टाइप नहीं पूछेगा। इसमें हमको क्या क्या गिवन है, हमको इसमें दे रखा हमको मूलधन मतलब कि प्रिंसिपल और एसआई का अनुपात गिवन है हमको कितना, दस अनुपात तीन। अगर मैं आपको बोलूं कि इसका अमाउंट और बताओ तो कितना होगा, अमाउंट इन दोनों को जोड़ दो तेरह, ठीक है। ये चीज पर हमको देने रखे, मैंने आपको वैसे बताया। अब हमको वो समय पूछा, हमको अगर रेट या टाइम कुछ ही पूछ रखा हम एक ही चीज लगा रहे हैं। क्या लगाना है, एस आई हमारा कितना हो गया तीन, प्रिंसिपल कितना हो गया दस, सौ, कितने वर्ष, वर्ष नहीं पूछा हमको, दर दे रखी लेकिन इस बार दर देखे, दर को नीचे डालो जीरो जीरो, समय कितना आ गया हमारा, टाइम कितना आ गया गाइस थ्री इयर्स, ठीक है। आराम से किया बिना किसी दिक्कत। तो गाइस चलिए अब चलते हैं छठे क्वेश्चन पे। देखिए बढ़िया क्वेश्चन है, एक नंबर क्वेश्चन है, आपको एक बहुत अच्छा लगेगा क्वेश्चन। बोल रहा है यदि रुपए एक्स का ए, ए परसेंट की दर से एम वर्षों के लिए साधारण ब्याज उतना ही है जितना वाई, वाई पर ए स्क्वायर दर एम स्क्वायर वर्षों के लिए, तो एक्स और वाई का अनुपात बताना है। गाइस इसमें क्या करना है, सिंपल हमको बोला है कि जैसे कि पीएम को एक तरह दिया एक्स की फॉर्म में दिया हुआ है, पीएम को क्या दिया हुआ है, एक्स की फॉर्म में दिया हुआ है, ठीक है, एक्स की फॉर्म में। और हमको रेट कितने, पीआरटी वाला फॉर्मूला लगा के देखो इसमें लगता है कि, और हमको दर कितनी दी है ए स्क्वायर, वो सॉरी दर हमको ए में दिया हुआ है, ठीक है, और हमको टाइम दिया हुआ है एम वर्षों में, ठीक है। डिवाइड बाय क्या होता है हंड्रेड, एस आई बराबर है इन दोनों के, एस आई बराबर है। अगले में क्या बोल रहा है, अगले में क्या बोल रहा है, अगले में बोल रहा है वाई, और हमको दर कितनी गिवन है, बोल रहा है ए स्क्वायर और एम और दर वो कितना हमारा एम स्क्वायर अपॉन हंड्रेड, ठीक है गाइस। ये कर लिया हमने अच्छी तरीके से। अब देखो अब कुछ नहीं करना, बराबर बोल रखा था, जीरो जीरो कट गई वो हंड्रेड से हंड्रेड, एक ए से एक ए कट गया, एक एम से एम स्क्वायर कट गया, ठीक है। तो हमारे पास बचा कितना, X square is equal to Y A M, ये बचा। एक्स और वाई का अनुपात बताना था तो मैंने बता रखा आपको, वाई की चीज वाई को सीधा पकड़ के इधर ले आओ, तो एक्स अपॉन वाई कितना हो गया हमारा, ए एम अपॉन यहाँ क्या बच गया? वन तो लगा लो अपनी मर्ज़ी से वन तो हमारा अनुपात कितना आ गया? ए एम अनुपात फ़र्स्ट वन तो आपका ऑप्शन सेकंड मैच कर जाएगा, ठीक है? अच्छे तरीके से क्या, बड़े तरीके से क्या, ठीक है? चलिए अपने सातवें क्वेश्चन पे चलते हैं हम। सातवां क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पे। देखिए क्या बोल रहा है। बोल रहा है बारह हज़ार की धनराशि को दो भागों में इस प्रकार बांटा जाता है कि पहले भाग का तीन वर्षों में बारह परसेंट की दर से, ठीक है, और अगले बार दूसरे भाग को साढ़े चार वर्षों के लिए सोलह प्रतिशत की दर से बराबर रखा गया, ठीक है। तो दूसरे और पहले भाग का परस्पर अनुपात बताना। देखिए बढ़िया क्वेश्चन है, एक नंबर तो चलिए इसको कैसे करते हैं देखिए। ज़रूरी है हम धनराशि का यूज़ करें, ज़रूरी नहीं हम पी का यूज़ करें। इन्होंने सिर्फ़ भाग का पूछा तो हमको सिर्फ़ अनुपात बताना। तो सिंपल इनको यूँ मान लो, एक ही है बारह बारह हज़ार इसको मैं पी वन मान लेता हूँ, ठीक है। पी वन मान लिया, इंटू में कितने देने के लिए बोला है? बोला तीन वर्षों के लिए बारह परसेंट डिवाइड में हंड्रेड, ठीक है। पी टू मान लेता हूँ, अगली जितनी भी इसकी फ़ेज़ बची होगी, जितनी भाग बचा होगा, उसको चार से एक बटे दो में, साल में तो इसको क्या सोल्व कर लेंगे? चार से एक बटे दो को आठ और एक नौ तो कितना हो गया? नाइन बाय टू, ठीक है। गुना में तो हंड्रेड नीचे लगता ही है, और दर कितने गिवन है हमको? दर इसमें गिवन है हमको सोलह परसेंट, तो काट लो ज़ीरो ज़ीरो पूरा सौ कट गया, ये टू एट जा पे कट गया, और और कुछ कट रहा है क्या? हाँ थ्री थ्री जा, ये थ्री फोर जा, और फोर टू जा, तो हमारे पास क्या बच गया? P one is equal to P two into दो, ये बच गया। पी टू को इधर पकड़ के ले आओ, P one upon P two की हमको अनुपात ही पूछा था खाली, तो दो अनुपात कितना आ गया? एक, ठीक है। टू रेशियो कितना आ गया? वन। आराम से कौन सा ऑप्शन मैच कर जाएगा? फ़र्स्ट मैच कर जाएगा आपका आराम से, ठीक है। यही पूछा था ना? हाँ यही पूछा था, पहले भाग और दूसरे भाग का अनुपात, तो ये पूछा, ठीक है। अब चलते अपने अगले क्वेश्चन, आठवां क्वेश्चन। आठवां क्वेश्चन देखो गाइस, बढ़िया क्वेश्चन है। क्या बोल रहा है? बोल रहा है यदि एक्स वाई जेड तीन धनराशियों इस प्रकार की है कि एक ही अवधि के लिए एक जैसी साधारण ब्याज पर वाई एक्स के साधारण ब्याज के बराबर है और जेड वाई के साधारण ब्याज के बराबर है, तो तुरंत बिन में क्या सही होगा? अरे यार बहुत आसान है, बढ़िया क्वेश्चन है, चलिए देखते हैं। तो देखो गाइस इसमें क्या बोला है हमको, सिंपल बोला है एक्स वाई के तीन, मतलब इन्होंने लास्ट वाला लाइन पढ़ते जैसे कि बोल रखा है एक जैसे साधारण ब्याज पर वाई एक्स के साधारण ब्याज के बराबर है, ठीक है। वाई जो है ना वो एक्स का साधारण ब्याज है, तो Y S I S I की जगह मैंने क्या रख दिया? Y is equal to, अब प्रिंसिपल क्या हो गया हमारा? प्रिंसिपल क्या होगा इस प्रिंसिपल एक्स हो गया, रेट हमको पता नहीं, टी आर ही मान लो और ये टी मान लो, डिवाइड बाई हंड्रेड। अब अगला क्या बोल रहा है? अगला बोल रहा है और जेड वाई के साधारण ब्याज के बराबर है, ठीक है। फिर बराबर की जगह अपन बराबर यही नीचे ही कर दो, कोई इतने भागी होने ये। हाँ, और प्रिंसिपल क्या हो गया? वाई इंटू में आर इंटू में टी डिवाइड बाई हंड्रेड, बस यही करना था, भाग में है ये दोनों।
फ़र्स्ट ये इक्वेशन फ़र्स्ट हो गई, ये सेकंड मान लो, इनको भाग कर दो ज़ीरो ज़ीरो कट गया आर टी से आर टी आर टी पूरा पूरा कट गया, हमारे पास बचा क्या है? हमारे पास बचा है वाई अपॉन जेड बराबर किसके है? एक्स अपॉन वाई के, ठीक है? इधर उधर गुना करो, इसकी क्या बन गया ये Y square is equal to ये आपका बन गया जेड एक्स अब देखो कोई ऑप्शन में ऐसा मैच कर रहा है, आपको ऑप्शन दिख रहा है, आपको कोई सा आ, मेरे को ऑप्शन दिख रहा है Y square Z X D option D आपको दिख रहा होगा आपको भी, ठीक है? तो चलिए मेरे ख्याल से बढ़िया होगा। अब चलते हैं अपने नाइन्थ क्वेश्चन पे बढ़िया तरीके से। तो देखो गाइस क्या नौवा क्वेश्चन क्या बोल रहा है आपका? नौवा क्वेश्चन पे आगे बस दो तीन क्वेश्चन हो रहेगा नौवा क्वेश्चन मेरे ख्याल से आप कर लोगे अब। यदि मूल राशि और एक वर्ष के साधारण ब्याज का अनुपात पच्चीस अनुपात एक है तो दर बतानी है। गाइस होमवर्क बड़े आराम से कर लोगे आप बिना किसी दिक्कत के, बढ़िया तरीके से। दसवां क्वेश्चन देखो क्या बोल रहा है। दसवां क्वेश्चन दसवां क्वेश्चन बोल रहा है, यदि मूलधन और पाँच वर्ष के ब्याज का अनुपात दस अनुपात तीन है तो ब्याज की दर होमवर्क आराम से कर सकते हो। ग्यारहवा ग्यारहवा देखो क्या बोल रहा है। बोल रहा है आ, इसमें क्या क्या गिवन है? पिता ने धनराशि दी छह वर्ष का साधारण ब्याज दर गिवन है हमको। उसके बाद हमको बोल रहा है धन और उस पर मिलने वाला ब्याज का अनुपात होमवर्क। तो गाइस ये तीनों आपके होमवर्क है अच्छी तरीके से आप कर लोगे मेरे ख्याल से जहाँ तक मेरे को। चलो मैं ग्यारहवा करवा देता हूँ यार फटाफट टाइम नहीं लगेगा। ग्यारहवा करवा देता हूँ। ग्यारह क्वेश्चन क्या बोल रहा है देख लीजिए। कुछ नहीं करना यार जल्दी जल्दी हो जाएगा बिल्कुल। हमको प्रिंसिपल और एस आई हमको गिवन था कितना? दस अनुपात तीन। बस हम हमको वो पूछ रखा है, हमसे क्या पूछा? समय पूछ रखा है तो कैसे निकाल देंगे? ऐसे ही हमारा तीन हो गया, दस, हंड्रेड, रेट कितनी गिवन है हमको? छह परसेंट, बस ज़ीरो ज़ीरो कट गया, थ्री वन जा, थ्री टू जा, ये कितना हो गया? पाँच ईयर्स आपकी क्या आ गई? रेट, ठीक है, ऑप्शन सी। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कर देना, शेयर कर देना, बस यार इतना ही चाहिए। चलो thank you guys.